जब दृढ़ इच्छा विश्वास के साथ आप कोई काम करते हैं तो आपका काम जरूर सफल होता है और आपके काम में कोई भी बाधा नहीं आती है। CAA कानून लागू हो गया है और इसी के साथ पूरे देश भर में उन तमाम शरणार्थियों को शरण मिल सकेगी जो वर्षों से भटक रहे थे, जिनके लिए कोई किसी सरकार ने सुध नहीं ली। लेकिन मोदी सरकार ने आज नोटिफिकेशन जारी करके अपने इरादे को बता दिया है कि किसी भी तरह से जो विदेश में रह रहे, यानी पाकिस्तान, अफगानिस्तान, बांग्लादेश में रह रहे अल्पसंख्यक हिंदू हैं, उन्हें किसी भी तरह से प्रताड़ित नहीं होने देंगे, परेशान नहीं होने देंगे। उन्हें शरणार्थी के रूप में अगर वो जीवन व्यतीत कर रहे हैं तो अब शरणार्थी के रूप में वो जीवन व्यतीत नहीं करेंगे। अपने मजबूत इरादे से, यानी कानून पारित होने के बाद से ये साफ कर दिया है कि अब इन्हें नागरिकता भी मिलेगी। हालांकि CAA लागू होने के बाद तमाम विरोधी पार्टियां जो हैं वो विरोध कर रही हैं और वो ये कह रही हैं इसमें मुस्लिमों को भी शामिल करना चाहिए था, लेकिन उनकी तुष्टीकरण की राजनीति एकदम पूरी तरह से साबित हो गई, सामने आ गई। उन्हें ना बौद्ध से कुछ लेना है, ना जैन से कुछ लेना, ना हिंदू से, पारसी से, सिख से, किसी से भी उनको कुछ नहीं लेना। सिर्फ और सिर्फ ये साफ तौर पर पता चलता है कि मुस्लिमों के हित के लिए मुस्लिमों की चिंता करते हैं। वो भी मुस्लिमों की चिंता कब करते हैं? सिर्फ और सिर्फ वोट के लिए। अगर जिस दिन मुस्लिम उनको वोट देना बंद कर देंगे तो उनकी चिंता करना भी बंद कर देंगे। तो मजबूत इरादे के साथ जिस तरह से केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह जी लगातार प्रयत्न कर रहे थे और कहा भी जा रहा है कि उन्हें कि जहां शाह होते हैं वहां पर राह बनती है, तो वो राह बनती हुई पूरी तरह से दिख गई। पूरे देश भर में सुरक्षा व्यवस्था बढ़ाई गई है, पूरे देश भर में फ्लैग मार्च चल रहा है, लेकिन अब किसी की मजाल नहीं है जो विरोध कर सके। अब किसी की मजाल और हिम्मत नहीं है कि CAA के खिलाफ जिस तरह से सड़कों पर उतरे थे, सड़कें जाम कर दी थी, देश के आम जनजीवन को अस्त व्यस्त करने का काम किया था, धरना प्रदर्शन कर दिया था और तमाम ऐसे जगहों पर उपद्रव, अराजकता फैली थी जिससे पूरा देश लग रहा था कि अराजकता की आग में झुक जाएगा। दिल्ली में भी बड़ी समय तक धरना प्रदर्शन चला था। तो CAA के लागू होने के बाद से अब बौद्ध, जैन, सिख, ईसाई, पारसी, इन सबको संरक्षण भारत में मिल सकेगा, नागरिकता उनको मिल सकेगी। लेकिन जिस तरह से कांग्रेस इसका विरोध कर रही है, जिस तरह से ममता बनर्जी की सरकार और ममता बनर्जी की पार्टी इसका विरोध कर रही है, ममता बनर्जी ने तो चुनौती भी दे दी है कि वो स्वीकार नहीं करेंगी, तो उससे साफ तौर पर यह पता चलता है कि सिर्फ और सिर्फ मुस्लिमों की राजनीति करती हैं, तुष्टीकरण की राजनीति करती हैं और देश की जनता इसे जान चुकी है। तो CAA के बारे में आप सबकी क्या राय है, आप सब भी कमेंट्स बॉक्स में।